अबयां कि बराद जानां कदी न कदी त्वचेची अलर्जी उत्पन न जाले लिए असेल त्वचेची अलर्जी मटजा नक्खी काए यहां असत तर अच्छानक अपलेला सरवांगाला खाज विल लगते कुट्टे ही कंट्रोल होना नहीं इत्परत खाजेते आणि त्या डिकांची त्वच्छा लाल होने कि वा त्या डिकांची लाल सर चट्टे निर्वण होने यह सर्का अनुबोये तो कधिकधी त्वच्छा सूजल्यासार की दिखिल जानों थे आड़े अपने एकदम घामरण जातों कि अलर्जी तुम्हाला स्कीन अलर्जी आलेले आए नमीन संशुदानों सर जवपास बाराशे गोष्टिंची तुम्हाला अलर्जी उत्पन हो शकते जैचा मदे प्रामुख्याने सीफूड आहे धूल क्यों माती यह संबर्का है परक प्रसंगी काही वेक्तिम ना त्याटिकांची त्वच्चा लाल होने खुब गरम जाले सरकी जानोने यान सरका अनुबोयेतों यह साथी जवा आउश्द उप्चार केले जाता त्यवा बरासद आसर इसुनेता कि अलर्जी वर्ची आउश्द गेटली की ही लक्षण कमी हो अर्विदे शास्तरातील नाडी परिक्षा ही अचा साथी अतिशो उपीगी बढ़ते नाडी परिक्षे द्वारे तुमच्या शिर्यातील दोशस्तीती समझून ग्यों तुमच्या अलर्जीच सा मूल काराण समझून गेतला जाते त्या अनुशंगाने जवा ट्रिट्मे के लिजा जाते है त्यवा तुमच्य स्कीन ची अलर्जी कायम ची बरी होने साथी मदद हूशक्ती